Hello guys, welcome back to my channel. तो सामने देख रहे होंगे आप महिंद्रा के बोलेरो मैक्स पिकअप जो कि सीएनजी मॉडल है। आज हम इस पर बात करने वाले हैं। इससे पहले मैंने सिटी का वीडियो शेयर किया है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप चलिए देर नहीं करते हैं और बात करते हैं इसके हेडलाइट की। हेडलाइट इसकी जो है टर्न सेफ हेडलाइट्स हैं, जो कि अगर आप किसी कॉर्नर पे मुड़ते हैं, किसी हिल स्टेशन पे आप अगर गाड़ी चलाते हैं तो उसके लिए बहुत सेफ़ है। और सामने अगर ग्रिल की बात करें तो ग्रिल में आपको जो है महिंद्रा की बैजिंग मिल जाएगी, यहाँ पर आपको लोगो मिल जाएगा। और जो इसकी ग्रिल है, ग्रिल में काफ़ी ज़्यादा जो है डिफरेंस दिया गया है, गैप है, जिससे कि आपके रेडिएटर पर आसानी से हवा पहुँच सके। आप इसमें फॉग लैंप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सामने से आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको जो है एक टो हुक दिया है, आप इस गाड़ी को टो कर सकते हैं। सामने आपको रिफ्लेक्टर दिए गए हैं, जो कि एक सेफ्टी फीचर है। तो बात करते हैं आगे की प्रोफाइल के, तो आपको जो है इस पर मेटल का बोनेट मिल जाएगा, आपको दो वाइपर मिल जाएंगे और इसमें जो है तीन लोगों के बैठने की सर्टिफाइड आपको जो है इसमें परमिशन मिलती है। तो इसमें तीन लोग बैठ सकते हैं। इसका विंडशील्ड भी काफ़ी ज़्यादा जो है चौड़ा है, जो विजिबिलिटी को बढ़ाता है, इन्हेंस करता है। और साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसमें आपको पंद्रह इंच के जो है आपको व्हील मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको जो है एक इंडिकेटर मिलता है। और इसके साथ ही बगल में आप देखेंगे यहाँ पर जो है आपको महिंद्रा मैक्स पिकअप की एक बैजिंग भी मिल जाती है, जी हाँ, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रही है। और यहाँ पर आपको जो है एक साइड मिरर मिल जाता है जिसमें कि महिंद्रा का लोगो लगा हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो है यहाँ पर आपको जो है एक और बैजिंग मिलेगी महिंद्रा के, यहाँ पर आपको एक और लोगो मिल जाएगा साइड में डोर पे। और इसके अलावा आपको देख सकते हैं यहाँ पर सिटी सीएनजी करके भी यहाँ पर आपको एक बैजिंग मिलती है। तो क्योंकि जो है आ, सिटी और सीएनजी लगभग सेम मॉडल है, यहाँ पर आपको पैर रखने की भी जगह मिल जाती है, इससे आप अंदर जा बाहर आसानी से जा सकते हैं। तो वही मैं अब आपको दिखाता हूँ कि इसका जो यहाँ पर आपको साइलेंसर दिख रहा होगा और इसके साथ ही आपको एक सिलेंडर दिख रहा होगा जो कि सीएनजी फिल करने के लिए सिलेंडर दिया गया है। अब आगे हम बात करेंगे इसके कार्गो की। जो कार्गो इसका है वो सत्रह सौ एम एम चौड़ा है और छब्बीस सौ चालीस एम एम लंबा है। तो इसका जो Payload है वो है पंद्रह सौ किलोग्राम का, जो कि सिटी का भी लगभग सेम रहता है। और ये पूरा मेटल का बना हुआ है, काफ़ी मजबूत है। पीछे से प्रोफाइल अगर आप देखेंगे तो एलईडी टेल लैंप आपको मिलते हैं जो कि कई विजिबिलिटी को बढ़ाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है लोहे का ही एक मेटल का ही आपको यहाँ पर जो है हैंडल मिल जाता है खोलने के लिए, बंद करने के लिए। और पीछे आपको जो है पार्किंग सेंसर भी दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप जो है चाहें तो इसमें आप कैमरा भी आप इसको जो है आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। नीचे आपको स्टेपनी मिल जाती है और सामने आप दो सिलेंडर देख रहे होंगे, इसमें सीएनजी भरी जाएगी। पीछे आपको एक महिंद्रा का लोगो मिलता है और इसमें आपको जो है एक रिफ्लेक्टर की जो है रेड कलर की आपको एक पट्टी मिलती है। पीछे एक सीएनजी भी लिखा हुआ है। तो कार्गो इसका काफ़ी ज़्यादा जो है Payload इसकी क्षमता बहुत है और पंद्रह इंच के आपको जो है ड्रम ब्रेक आपको जो है यहाँ पर टायर मिल जाते हैं जो कि एमआरएफ के लगे हुए हैं। तो इसकी कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, ये काफ़ी Payload उठाने में काफ़ी जो है इसकी क्षमता अच्छी है, इसलिए इसको यूज़ किया गया है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि जो इसमें सीएनजी कहाँ से फिल होती है। तो आप नीचे यहाँ पे देखेंगे कार्गो के नीचे ही आपको यहाँ पर एक जो है मीटर भी लगा हुआ मिलेगा, जिससे आपको पता चलेगा कि जो है कितना प्रेशर है सीएनजी का और कितना फिल हुआ है।
वहीं यहाँ पर आपको ग्रीन कलर का एक मेटल प्लेट दिख रहा होगा, इसमें आप पूरी जानकारी दी गई है इसके गाड़ी के बारे में। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करेंगे अंदर कैबिन जाने से पहले आपको यहाँ पर सिटी CNG का एक लोगो मिल जाता है। कैबिन में एंट्री करते ही आपको हर एक चीज़ मैनुअली करनी पड़ेगी। इसमें आपको मैनुअल जो है आपको शीशा ऊपर नीचे करने के लिए मिलेगा। साथ में आपको सेफ्टी कुछ गाइडलाइंस यहाँ पर दी हैं, आप पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा आप जो है कैबिन के बारे में हम बात करेंगे तो अंदर यहाँ पर जो है शीशा इसका ऊपर नीचे आपको मैनुअली ही करना पड़ेगा। और आप यहाँ पर लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं डोर को। नीचे देखेंगे लेग रूम काफ़ी अच्छा दिया हुआ है और इसका जो फैब्रिक है वो भी काफ़ी अच्छा है, सॉफ्ट है, लेकिन थोड़ा हार्ड है क्योंकि ये जो है रफ वर्क के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए थोड़ा सा ये हार्ड बना हुआ है। बाकी बात करें तो इसमें आपको सीट बेल्ट मिल जाएगी दोनों तरफ। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको ग्लोव बॉक्स मिल जाता है। ग्लोव बॉक्स में आप जो है सामान रख सकते हैं, गाड़ी के पेपर्स। यहाँ पर आपको हैंडल मिल जाता है पकड़ने के लिए। कुछ सामान रखने भी आपको जो है इस डैशबोर्ड पर कुछ जगह मिल जाती है जो कि ठीक ठाक है। इस कैबिन में आपको जो है एसी और ब्लोअर का कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं बाकी इसके जो है मल्टीमीडिया और बाकी कंट्रोल्स के बारे में। पीछे आपको जो है यहाँ पर कैबिन की लाइट मिल जाती है और उसी के जस्ट नीचे आपको एक विंडो मिल जाती है जो कि ग्लास की बनी हुई है। और अब इधर ड्राइवर सीट की तरफ से अगर बात करें तो यहाँ भी मैनुअल सब कुछ दिया गया है। कुछ आपको जो है इन्फॉर्मेशन दी गई है इंजन के बारे में। आ, बात करें इसके जो है आप अगर स्टीयरिंग की बात करते हैं तो आपको मैनुअल और पावर जो है पावर दोनों स्टीयरिंग मिल जाती है। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जो है तीनों लीवर दिए हुए हैं। यहाँ से आप जो है ये गाड़ी की की है, आप देखें बहुत सिंपल सी की है। और यहीं से आप जो है आप हेडलाइट्स को जो है एडजस्ट कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। और इसमें जो आपकी स्टीयरिंग है वो भी टिल्ट हो जाती है, ऊपर नीचे कर सकते हैं। सामने आप देखेंगे जो है क्लस्टर है आपका, क्लस्टर में डिजिटल है और इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। सामने आपको देखेगा मल्टीमीडिया, आप म्यूज़िक प्लेयर दिया गया है जो कि यूएसबी कनेक्टेड है। और आप हैजार्ड लाइट देख सकते हैं, बारह वोल्ट का इसमें आपको जो एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है जो कि फास्ट चार्जिंग है। पाँच गियर की गाड़ी है, एक रिवर्स गियर है, हैंड ब्रेक मिल जाता है आपको। और साथ में आपको जो है यहाँ पर एक बॉटल होल्डर मिल जाता है, इसमें आप बॉटल रख सकते हैं। सनवाइज़र आपको यहाँ पर मिल जाता है, दोनों तरफ सनवाइज़र मिल जाते हैं। और इसके अलावा जो है चलिए अब बात करते हैं इसके प्राइस की। तो बात करते हैं गाड़ी की माइलेज की, तो 17.2 किलोमीटर प्रति लीटर कंपनी ने क्लेम किया है कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। और वहीं अगर सर्विस की अगर आप बात करते हैं तो 20,000 किलोमीटर पर इसका सर्विस का जो है इंटरवल है। तो आप 20,000 किलोमीटर पर आपको इस गाड़ी को सर्विस कराना होगा। और जैसे कि मैंने बात कर दी, इसकी जो Payload की क्षमता है वो 1500 किलोग्राम है। और यहीं पे इसमें जो है इस गाड़ी में i-maxx technology का भी यूज़ किया गया है। इसमें जो है आप ऐप के माध्यम से जो है अपनी गाड़ी के बारे में पूरी डिटेल आप ले सकते हैं, गाड़ी के व्हीकल हेल्थ के बारे में मॉनिटरिंग कर सकते हैं, रूट प्लानिंग कर सकते हैं, व्हीकल ट्रैकिंग कर सकते हैं। और जियो फेंसिंग एक इसमें आपको फीचर मिलेगा कि अगर लोकेशन से गाड़ी आपकी अलग हो जाती है तो आपको एक नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। तो ये टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छी है। बात करेंगे इसके टर्निंग रेडियस की तो 5.5 मीटर इसका जो है काफ़ी अच्छा टर्निंग रेडियस दिया गया है। और इसका जो डिज़ाइन है वो कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, आसानी से जो है गाड़ी पार्क हो जाती है कहीं भी। और अगर फ्लाईओवर चढ़ने की अगर बात करें तो गाड़ी आसानी से जो है फ्लाईओवर भी चढ़ी चढ़ जाती है। और इसके लिए जो है ट्रैफिक के लिए भी काफ़ी अच्छा इसमें जो है यूज़ किया गया है। इंजन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है।
इंजन की टॉर्क की बात करें तो टू हंड्रेड एन एम है इसका जो टॉर्क है। वो क्लच इसका जो है सिंगल प्लेट ड्राई है और गियर बॉक्स आपको इसमें जो है फाइव स्पीड सिंक्रो मेस्ड आपको इसमें जो है गियर बॉक्स मिलता है। स्टीयरिंग टाइप मैंने आपको बताया, आपको पावर और मैनुअल दोनों ऑप्शन मिल सकते हैं। और सस्पेंशन की अगर बात करें तो इसमें जो है फ्रंट और रियर दोनों लीफ स्प्रिंग्स आपको जो इसमें आपको सस्पेंशन मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा Payload उठाने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा बनाया गया है। बाकी फीचर्स की अगर बात करें शॉर्ट में तो इसमें आपको हाइट एडजस्टेबल सीट्स मिल जाती हैं, टर्न सेप लाइट मिलती है, i-maxx technology मिलती है, एलईडी टेल लैम्प्स मिलते हैं, डिजिटल क्लस्टर मिलता है, फैब्रिक सीट्स मिलती हैं, हेडरेस्ट मिलता है और कलर ऑप्शन में आपको वाइट और गोल्ड का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये है गाड़ी के कुछ खास फीचर्स। तो चलिए अब बात करते हैं इसके प्राइस की। ये प्राइस इसकी स्टार्ट हो जाती है अराउंड साढ़े सात लाख आठ लाख के बीच में गाड़ी आपको शोरूम प्राइस में मिल जाती है। ऑन रोड जानने के लिए मैं आपको उसमें लिंक शेयर कर दूंगा, उसमें आप जो है जान सकते हैं कि किस सिटी में इसका on road price क्या होने वाला है और शोरूम प्राइस क्या होने वाला है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करिएगा, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है। मैं ऐसे ही वीडियोस लेके आता रहूँगा। हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको कई तरह की वीडियोस मिलेंगे, आप इसको ज़रूर एक बार सर्च करिएगा, इसको आप विजिट करिएगा और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसको शेयर ज़रूर करिएगा। तो ऐसी वीडियोज़ मैं लेके आता रहूँगा। तब तक के लिए आपको बाय बाय।